हालो कॉइस वैलकॉम डूट रेकिया सुर्क यूट्यूब चैनल और कैस फाइनली वन प्लस ने इंडिया में अपने नए फ्लाक्शिप किलर स्मार्टफोन को डॉंच कर दिये इसका नाम है यहाँ पर वन प्लस 11R 5G स्मार्टफोन एंड फीचर्स तो आपको धमाके दार देखने को मिल जाते हैं उससे बड़िया यहाँ पर वन प्लस ने इसकी इंडिया प्राइस पॉंट रखिये तो आज की स्विडिय में कंप्लीट डीटेल देने वालों इन अपने सब्सक्राइब के साथ मैं शेयर करूंगा तो गाइस चलिए वीडियो स्टाइब करते हैं तो फ्रेंस वीडियो स्टाइब कर लेते हैं बिना टाइम एस करें फटा फट से आपको वन प्लस 11R 5G स्मार्टफोन के इंडिया वाले विरेंट के कंप्लीट स्पेक्स बता देता आपको 6.7 इंच का एक सेंटर पंचोल के साथ में 120 हर्ट सी फैशेट के साथ में एक अमलेट डिस्प्ले दिया गए ये सारी चीज़े तो नॉर्मल है लेकिन आपको बता दू यहाँ पर आपको कर्फ डिस्प्ले देखने को मिलता है और जो रिजूशन भी हो आपको 1.5K मतब 1080p से थोड़ा ज़ादा है 2K से थोड़ा काम है तो जो डिस्प्ले का जो एक्स्पिरियंस है वो एकड़मस आपको टॉप नॉच कॉलिटी का यहाँ पर भी देखने को मिलता है रम और रॉम के अगर हम बात करें इंडिया में टोटल दो विरिंड में लॉंच करा गए 898 से based on start होता है then सीधा आपको 16GB की RAM 256GB वाला storage देखने को मिल जाते है उसी की साथ मैं dual SIM का support मिलता है SD card slot देखने को नहीं मिलता है UFS 3.1 का storage type and LPDDR5X वाला RAM type यहाँ पर दिया गये इंडिया में सारे 5G band जितने में आपर support करते हैं यहाँ पर यह smartphone पर supported है यहाँ पर यह स्मार्टफोन पर supported है Cameras के अगर हम बात करें ते हैं आपर अगेन आपको back में triple air camera का setup मिलता है 50MP का primary sensor है Sony IMX 890 वाला sensor दिया गये OIS के साथ में then 8MP का ultra virtual camera then 2MP का macro camera जिबकि 16MP का selfie camera भी आपको देखने को मिलता है Android version and UI के अगर हम बात करें तो out of the box आपको Android 13 देखने को मिलता है Oxygen OSP यहाँ पर यह run करते है SENSORS यहाँ पर आपको सारे देखने को मिल जाते हैं including in display fingerprint scanner, face unlock का feature Sadly 3.5 headphone jack का support देखने को नहीं मिलता है लेकिन यहाँ पर OnePlus के alert slider ने come back करें जो के काफी बढ़िया बात है उसी की साथ में dual studio speaker का support भी यहाँ पर दिया गये Battery life के अगर हम बात करें आप अब अगेन आपको 5000 image की battery मिलती है Type-C port के साथ में device support करता है 100W की fast charging को इंडब में आपको 100W का fast charger भी देखने को मिल जाता है तो यह overall धमाकेदार फीचर आपको देखने को मिलते है OnePlus 11R 5G smartphone के इंडिया वाले विरेंड में अब बात के लेते सबसे important चीज़ के बारे में जो के यह smartphone की price point बहुत सालों बाद यहाँ पर OnePlus ने अपने जो फ्लक्षिप killer smartphone की जो है price point यहाँ पर सही रखिए, features तो यहाँ पर धमाकेदार है जो इसका base विरेंडे 888 वाला विरेंड इंडिया price point रखी गई है 39999 बतब 40,000 में यहाँ पर इसे launch करा गया है जबकि जो 16256 विया लग कंबिनेशन है उसकी price point रखी गई है 45,000 तो और अलगर देखा जा भी नहीं लेकिन यह 40,000 रुपीज में बिल्ड डिजाइन अच्छा देखने को मिल जाता है डिस्प्ले फ्लाक्शिप ग्रेट का है पर्फॉर्मेंस फ्लाक्शिप ग्रेट के कैमरा वगरा भी काफी तगड़े हाँ टेली फोटो लेंस देते तो और बड़ी हो सकते था उस और यह स्पेसिविकेशन को देखते वे आपके सबसे यह प्राइस पॉइंट सही है, महंगी है, कम है, जो भी आपके ओनेस ओपिनियन यह स्मार्टफोन को लेके मुझे पताना नीचे कमेंट्स में तो लाइक करे शेर करे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ना में रपस अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए, थैंक यू